प्रिय विद्यार्थियों, कल हमने लाटानुप्रास और अनुप्रास को समझा था। आज के अलंकार का अध्ययन करने से पूर्व हमें अनुप्रास और लाटानुप्रास को पुनर्स्मृत कर लेना चाहिए। अनुप्रास, जब वर्ण या वर्ण समूहों की आवृत्ति एक या एक से अधिक बार हो, अर्थात वर्ण अथवा कई वर्ण दो या दो से अधिक बार आए तो अनुप्रास अलंकार होता है। और जब शब्द या शब्द समूह अथवा वाक्यांश दो या दो से अधिक बार प्रयुक्त हों, किंतु उनका अर्थ वही रहे, बदले नहीं, लेकिन अन्वय हमेशा भिन्न हो और वाक्य में स्थिति भिन्न हो तो लाटानुप्रास अलंकार होता है। अब हम यमक एवं श्लेष अलंकार के विषय में जानने का प्रयास करेंगे। यमक अलंकार, जब कोई शब्द दो या दो से अधिक बार आए और अर्थ प्रत्येक बार भिन्न हो, वहाँ यमक अलंकार होता है। यमक का अर्थ होता है युग्म। ध्यान दीजिए, यहाँ पर शब्द दो या दो से ज़्यादा बार आ रहा है, लेकिन अर्थ उसका बार बार बदल रहा है। तो जहाँ पर अर्थ बार बार बदले, अर्थात जहाँ पर अर्थ भिन्न हो, यहाँ पर अलंकार, यमक अलंकार होता है। उदाहरण, कनक कनक ते सोगुनी, मादकता अधिकाय, वा खाए बोराए नर, वा पाए बोराए। यहाँ प्रथम कनक का अर्थ धतूरा है, जबकि दूसरे कनक का अर्थ स्वर्ण है। यमक अलंकार के दो भेद कहे गए हैं, अभंग यमक और सभंग यमक। अभंग यमक में पूरे शब्द की आवृत्ति होती है। शब्द से ही पता लगता है अभंग, अर्थात जिसका भंग न हुआ हो, अर्थात जो पूरा हो, पूर्ण हो, तो जहाँ पर पूरे शब्द की आवृत्ति होती है वहाँ पर अभंग यमक होता है। जैसे उपर्युक्त उदाहरण। एक अन्य उदाहरण और देखते हैं। तीन बेर खाती थी, वे तीन बेर खाती हैं। पहले बेर का अर्थ है तीन बार, तीन बार। दूसरे बेर का अर्थ है झाड़ी बेर। इसी प्रकार ऊंचे घोर मंदर के अंदर रहन वारी, ऊंचे घोर मंदर के अंदर रहती हैं। पहले मंदर अर्थात महल, दूसरे मंदर का अर्थ है गुफाएं। अगला है सभंग यमक। सभंग यमक में शब्द के अंश की आवृत्ति होती है, पूरे शब्द की आवृत्ति नहीं होती। उदाहरण के लिए, यूं पर्दे की इज्जत परदेसी के हाथ बिकानी थी।
यहाँ पर पर्दे शब्द की आवृत्ति हुई है। पहला शब्द पर्दे स्वतंत्र है और पूरा शब्द है, इसका अर्थ है पर्दा। दूसरा शब्द परदेशी का शब्दांश है, पर्दे धनशी। एक अन्य उदाहरण देखिए, आयो सखी सावन विरह सर सावन लग्यो है बर सावन सलिल चहु ओरते। यहाँ पर सावन शब्द की आवृत्ति हुई है। प्रथम सावन शब्द स्वतंत्र शब्द है, दूसरा सरसावन का अंश है, तीसरा शब्द भी बरसावन का अंश है, अर्थात बर धन सावन, सर धन सावन, तीनों शब्दों के अर्थ तो भिन्न है ही। इस प्रकार यमक अलंकार में इस प्रकार यमक अलंकार में शब्द या शब्दों की आवृत्ति एक या एक से अधिक बार होती है और अर्थ प्रत्येक बार भिन्न होता है, अतः यमक अलंकार होता है। इसी प्रकार कहा जा सकता है कि यमक में अर्थ अलग अलग होता है और लाटानुप्रास में अर्थ एक ही होता है, अर्थात समान होता है। अब अगला अलंकार है श्लेष अलंकार। श्लेष का अर्थ है चिपकना। जहाँ एक शब्द से प्रसंगवश कई अर्थ निकलते हों, वहाँ श्लेष अलंकार होता है, अर्थात शब्द एक ही होता है और संदर्भ के अनुरूप उसके कई अर्थ लिए जाते हैं, वहाँ श्लेष अलंकार होता है। उदाहरण देखिए, रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानस चून। यहाँ पानी शब्द से प्रसंगवश तीन अर्थ निकलते हैं। मोती के संदर्भ में चमक, मानस अर्थात मनुष्य के संदर्भ में इज्जत और आटे के संदर्भ में जल। इस प्रकार यहाँ श्लेष अलंकार हुआ है। श्लेष अलंकार के भी दो भेद कहे गए हैं, अभंग श्लेष और सभंग श्लेष। अभंग श्लेष उदाहरण देखिए, बलिहारी नृपकूप की गुण बिनु बूंद न देही। यहाँ पर गुण शब्द के दो अर्थ हो गए हैं, नृप के संदर्भ में गुण और कूप के संदर्भ में रस्सी। पूर्व का उदाहरण भी अभंग श्लेष का उदाहरण माना जा सकता है। यहाँ पर गुण शब्द स्वतंत्र और पूर्ण है, किसी शब्द का अंश नहीं है, अतः अभंग श्लेष है। अगला है सभंग श्लेष।
सभंग श्लेष में शब्दों को विभाजित कर अर्थ की प्राप्ति की जाती है। उदाहरण के लिए, चिरजीवो जोरी जुरे, क्यों न सनेह गंभीर, को घटिए वृषभानुजा, वे हलधर के वीर। यहाँ वृषभानुजा से प्रसंगवश दो अर्थ प्राप्त होते हैं। पहला, वृषभानु धन जा, अर्थात वृषभानु से उत्पन्न, वृषभानु की पुत्री राधा, और दूसरा वृषभ धन अनुजा, बेल की बहिन अर्थात गाय। इसी प्रकार हलधर के वीर भी हलधर के भ्राता अर्थात हलधर बलराम जी को कहा गया है तो बलराम के भाई अर्थात कृष्ण। दूसरा अर्थ हलधर अर्थात हल को धारण करने वाले अर्थात बेल, तो जोड़ी हुई राधा कृष्ण की, दूसरी ओर गाय बेल की। इस प्रकार यहाँ इस प्रकार यहाँ शब्द को विभाजित कर अर्थ की निष्पत्ति की गई है, अतः सभंग श्लेष अलंकार कहा जाएगा। फिर देखते हैं यमक में शब्द की आवृत्ति होती है और अर्थ भिन्न होता है। लाटानुप्रास में शब्द या वाक्यांश की आवृत्ति होती है और अर्थ एक ही होता है, भिन्न नहीं होता। श्लेष में एक ही शब्द होता है और प्रसंग के अनुरूप उसके कई अर्थ प्राप्त होते हैं। इस यहाँ पर श्लेष अलंकार होता है। आज इतना ही, धन्यवाद।